तो आज के सुभा का ग्यान ये एक छूटी सी शायरी है जो मेरे अलफाजों में है, खुद लिखी है डिस्क्लेमर ये है कि हो सकता है किसी और से मिलती जुलती हो लेकर मैंने ये कहीं पढ़ी ने थी अर्स किया है अर्स किया है इनसान क्यों लड़ता है जमीन के चंद तुकड़ों के लिए जब सिर्फ दो कर्स जमीन की जरुरत पड़ती है जनाजा निकलने के बाद जी हाँ, ये जीवन का अमूल ये सत्य है कुछ हो ना होता है इस दुनिया में क्योंकि कोई चीज तै नहीं होती हो भी सकता है नहीं भी हो सकता लेकिन एक चीज जो तै है जो होना ही है वो है मृत्यू शारिरिक मृत्यू यानि की मौत लेकिन अकसर ये चीज इनसान भोल जाता है पर इसके आगे भी कुछ है आत्मिक बृत्यू अब या आत्मिक बृत्यू क्या है इसे कैसे बचना ऐसका सुजाव क्या है एक खास किताब पढ़ेगी उसके लिए और वह प्वित्रिशाcsठ्र वाइबल लेकिं बाइबल पढ़के सिर्फ पढ़े नहीं रखना उसे उसे समजना है उसे कार्यू में लेक कराते हैं तो समझदार इसी में हैं कि पड़ें समझें खोजें सत्य को और उसे पाएं और उसे कार्यों में लेकर आएं ताके यह जो कश्मकश यह जो हडबड़ी चल रही है वो सबसे हम बचे रहें और ऐसा ना हूं हमारे साथ ताट्स थांक यू